मुफ्ट के वादे होते हैं उन पर सुप्रीम कोट में मंगलवार को सुनवाई हुई इस सुनवाई में कई पक्षों से अलग-अलग बाते निकल करके आई सुनवाई के दोरान जो याचिका करता के वकील विकास सिंग ने कहा कि मुफ्ट के वादों के चलते देश दिवालिया होने के स्थिटी में इस पर CJI रमना ने कहा कि मान लिजे कि मैं चुनाओ जीतने पर लोगों को सिंगापुर भेज दूँगा इस तरीके का वादा करता हूँ तो इस पर चुनाओ योग कैसे रोक लगा सकता है साती CJI ने ये भी कहा कि हमने ये जो मुद्दा है वो समाज और अर्थ व्योस्ता की भलाई के लिए उठाया है साती कोट ने ये भी कह दिया कि सभी पार्टियां भले ही वो भाजपा हो या फिर कोई और मुफ्त के जो वादे हैं जो मुफ्त के घोशनाएं हैं उसके सभी पार्टियां उसके पक्ष में हैं फिलाल इस पर अब कल बुद्दवार को सुनवाई होगी अब जो ये पूरी सुनवाई हुई इस मामले में कई तरीके की बहस बाजी हुई अलग-अलग वकीलों की राय भी आई सिजयाई ने इस मामले में कपिल सुबल को भी सुना कपिल सुबल ने बाद उठाई कि ये जो मामला है इसको बित आयोग पर छोड़ दिया जाए और बित आयोग को ये अधिकारों कि वो अपने जो राज्य के बजट है उन राज्यों के बजट में कटवती कर सकता हो इस पर सिजयाई रमने ने कहा कि आखिर ये कैसे तै होगा कि कौन सी चीजे जो है वो चुनाओ जीतने के लिए मुफ्त की गोशनाएं की गई है मान लिजे को राज्य है कोई भी इदल ऐसे इसकीमों को अनौंस करता है कि उससे आम आदमी को लाब होगा फिर ये कैसे डिसाइड होगा कि कौन सी जो घोशनाएं हैं वो किवल मुफ्त के किवल चुनाओ जीतने के दिश्चिकों से वादे किये गए हैं या किसी भी तरीके के जो राज़, इसकीम से उसका प्रभाव राज्यों पर पढ़ता है जो ये तमाम दलीले दी गई याचिका गरता के वकील नहीं बात रखी कि जो इस तरीके के वादे किये जाते हैं उसका असर बजट पर पड़ता है आर्थी किस्तिती पर पड़ता है साथी साथ जो मुफ्त की योजनाय दी जाती है उसका पूरा-पूरा जो खर्च होता है वो टेक्सपेयर के पैसे से खर्च होता है और ये टेक्सपेयर पर ही उसका बोज भी पड़ता है जो राजियों की अरत्वेवस्ता को उस्से ले करके और देश की अरत्वेवस्ता को प्रभावित करता है, ऐसे में सीज़याई रम्ना ने ये भी बात उठाई कि возь 있으면 कोई ऐसी कमेटी हो जो इस मामले में सुझाओ दे सके या उन्होंने ये भी गहा कि संसद में इस मामले में कानून बनाया जाए पर ये भी उन्होंने इसपस कर दिया कि अभी वो चुनायों को ऐसा कोई अधिकार देने नहीं जा रहे हैं इसके बावजूद भी ये जरूरी है कि इस पर कोर्ट में बहस हो ये तमाम तरीके के देखे जाते हैं कि जो मुफ्त के वादे हैं वो लगबग अब हर राजनीतिक दल के चुनावी एजंडे में सामिल हो चुके हैं फिर चाहे वो लोकसबा के चुनाओ हो या बिभिन राजियों के विधान सबा के चुनाओ वो हर चुनाओ में जो पार्टियां हैं वो इस तरीके के तमाम वादों को ले करके आती हैं चाहे वो 2014 के चुनाओ में हो चाहे 2019 के लोकसभा चुनाओ में हो या बीते समय में अभी जो विदान सभा के चुनाओ राज्यों में हुए 2019 के चुनाओं की बात की जाए लोकसबा की तो उसमें भारती जंता पार्टी की तरफ से भी कई वादे किये गए थे जिसमें किसानों को हर साल 6000 के किसान सम्मान निदी देनी की बात कही गई थी एक लाग के लोन पर 5 साल तक कोई ब्याज ना लेने की बात कही गई थी यानि ब्याज मुक्त लोन वो दिया जा रहा था एक लाग रुपए तक का पांच सालों के लिए इसके अलावा सरकारी स्कूलों में जो सिख्षा दी जारी तो उसको एक से और बारवी तक के लिए मुफ सिख्षा की बात कही गई थी इसी तरीके से कॉंग्रिस ने भी वादे किये थे कॉंग्रिस ने मनरेगा मसदूरों को ले करके बड़ा एलान किया था उसने कहा था कि हम इनको ये निश्चित करेंगे कि कम से कम 150 दिन को रूजगार मिले इसके अलावा और कई तमाम वादे कॉंग्रिस पार्टी की तरफ से भी किये गए थे वहीं विदान सभा चुनाओं की बात की जाए जो अभी साल 2022 में विदान सभा के चुनाओं भी थे हैं इसमें सबसे बड़े राज युत्तर प्रदेश के चुनाओं की बात हो तो भारती जन्ता पार्टी की तरफ से भी और कॉंग्रिस पार्टी समाजवादी पार्टी सब की तरफ से मुफ्त योजनाओं का एलान किया गया था भारती जंता पार्टी ने मुफ्ति योजनाओं का ऐलान करते हुए दो LPG सिलेंडर मुफ्त देने की बात कही थी इसके अलावा जो महिलाएं हैं जो पड़ रही हैं उनको सभी महिलाओं को मुफ्त में स्कूटी देने की बात कही गई थी इसके अलावा तमाम प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कराने के लिए मुफ्त कोचिंग सेंटर खोलने की बात उत्तर प्रदेश के चुनाओं में भारती जंता पार्टी की तरफ से ये अनॉंस्मेंट इस तरीके के हुए थे इसके अलावा तमाम चोटे-चोटे अनॉंस्मेंट और भी किये गए थे समाजवादी पार्टी की बात की जाए तो समाजवादी पार्टी ने उस समय अनॉंस किया था कि अगर वो चुनाओं जीतते हैं तो ऐसे में टू विलर जो चलाने वाले लोग हैं उनको एक लीटर डीजल पेट्रोल प्रतिमाह मुफ्त में दिया जाएगा वहीं जो आटो ड्राइवर्स हैं जो आटो चलाते हैं उनके लिए तीन लीटर डीजल पेट्रोल मुफ्त की विवस्ता हर महीने करने की बात कही गई थी ये वादा उस चुनाओं में किया गया था इसके अलावा कि इंशन के रूप में देनी की बात समाजवादी पार्टि की तरफ से उस समय कई गई थी कॉंग्रेस ने भी मुफ्त की कई जिनाओं का एहलान किया था लड़की हूं लड़ सकती हूं का नहाया देते हुए कॉंग्रेस को टार्गेट की था तमाम महिला उम्मिदवार को उन उनके लिए मुफ्त स्कूर्टी की बेवस्था की गई थी मुफ्त स्कूर्टी देने की बात कही गई थी इसके अलवा गरीब महिलाओं को फ्री इंटरनेट जैसी सुविदा देने की बात कॉंग्रिस ने अपने गोशना पत्र में बीते विदानसभा चुनाओ 2022 में किये थे सुप्रीम कोर्ट में पहुच चुका है फ्री जो स्कीम से उनका मामला सुप्रीम कोर्ट में उठाया गया है कि इससे अर्थ वेवस्था प्रभावित होती है तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने इसको आम आदमी की भलाई और अर्थ वेवस्था की भलाई के मद्दे नजर इस पर सुप्रीम कोट सुनवाई कर रहा है, जैसा खुद CJI ने कही है ये बात. साथी साथ CJI ने कई सारी मुद्दे और भी उठा दिये, उन्होंने ये भी का कि इसमें किस तरीके से जिम्मेदार हो सकता है, कैसे इलेक्शन कमिशन इस पर रोक लगा सकता है, इसके अलावा उन्होंने कमेटियों की बात कर दी कि क्या ऐसी कमेटियां हैं या हो सकती हैं जो इस मामले में सुझाओ दें, कि आखिर कैसे तै हो कि कौन सी स्कीम्स केवल चुनावी वादे को चुनाओ जीतने के दरिस्टिकमोर से की जा रही है, जो याचिका करता है, उनके वकील ने ये बात कही थी कि तमाम राज्यों में चुनाओ जीतने के लिए अलग-अलग तरीके की स्कीम लाया जाता है, इसके अलवाद सॉलिसिटर जनरल जो तुसार मेहता है, उन्होंने बात उठाई दी कि कई जगे पर साड़ियां माटी जाती है, कई जगे पर टीवी और ऐसे आइटम्स माटे जाते हैं, तो क्या जो मतदाता है उसे ये जानने का अधिकार नहीं है, उन तक ये जानकारी नहीं पहुँचनी चाहिए, कि ये जो इस तरीके के वादे किये जाते हैं चुनाओ को जीतने के लिए, तो वो फिर पूरा करने के लिए उसका असर राज्य के बजट पर ही पड़ता है, फ कई इस तरीके के स्कीम्स हैं, कि जिन से आम आदमी और सब को लाब होता हो, हाला कि उन्होंने अपने बात में ये बात भी रख दी, कि जो याचिका करता है, वो इस बात पर फोकस्ट है, कि ये जो वादे, ये जो याचिका है, वो केवल चुनाओ के पहले मुफ्त में जो वादे किया जाते हैं, मुफ्त के वादे किया जाते हैं, उनको रोकने के लिए है, और ना कि चुनाओ जीतने के बाद जो सरकारें स्कीम्स बनाती हैं, उनके लिए, अब इस मामले में कल सुनवाई होनी है, देखना होगा कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या आपडेट आता है अपडेट आने में हम फिर आपके सामने उपस्तित होंगे दन्यवाद